Hello guys, myself Yogendra sharma from Fair English Classes. I welcome you in my channel. और आज मैं आपको ये जो आपकी क्लास है, कौन सी क्लास है, इलेवेंथ क्लास, इसका मैं आपको फर्स्ट चैप्टर, वो भी hornbill का, जिसका नाम है the portrait of a lady, वो पढ़ाने जा रहा हूँ मैं। और अंत तक आप मेरे साथ बने रहिए। यदि अंत तक बने रहेंगे तो मुझे लगता है कि सब कुछ आपकी समझ में बहुत अच्छे तरीके से आएगा। तो अभी हम इस चैप्टर को आगे पढ़ते हैं। यदि आपको अच्छा लगे कंटेंट तो उसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड से भी कहिए कि उसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, सुनें इनको। तो सबसे पहले मैं इसकी थोड़ी समरी बताना चाहूँगा। I would like to tell you the summary of this chapter first. और वो क्या है कि इसमें जो राइटर हैं जिनका नाम है खुशवंत सिंह और उनकी दादी हैं, तो नैरेटर इसके खुशवंत सिंह ही हैं। अपनी दादी के बारे में बताते हैं क्योंकि चैप्टर का नाम ही है the portrait of a lady. Portrait बोलते हैं हमेशा चित्र के लिए। पोर्ट्रेट माने क्या होता है? चित्र होता है। तो उनकी दादी का चित्र है, वो भी कहाँ है? उनके दिमाग में है। अब इस चैप्टर में क्या है कि जो भी यादें हैं वो इस चैप्टर के माध्यम से खुशवंत सिंह बता रहे हैं। तो वो कहते हैं कि ज-, आ, जो सबकी दादी थी, उन सबकी दादी की तरह ही मेरी दादी भी एक वृद्ध महिला थी, लेकिन अंतर क्या था, जो मेरी दादी थी वो कुछ अलग स्वभाव की थी। और वो स्वभाव उन्होंने इसमें बताया है कि आ, वो सबसे पहली बात तो ये कहता है कि मैंने जब से दादी को देखा हमेशा ऐसे ही देखा, ऐसी ही थी वो दादी। और कहने का मतलब यह है कि उनमें कोई भी चेंज नहीं हुआ था। पिछले बीस साल से लेखक को ऐसा लग रहा था कि बिल्कुल दादी ऐसी ही बनी हुई हैं। तो दादी कैसी थी? छोटे कद की थी, मोटी थी, थोड़ी सी कुछ झुकी हुई थी, चेहरे पर झुर्रियाँ थीं, सब कुछ वृद्ध थी, वो वास्तव में ही बूढ़ी थी। और जब वो चलती थी तो अपना जो उनका एक बम्प था उस पर एक हाथ रख लेती थी, जिससे उनकी चाल में जो उनकी गेटी थी उसमें बैलेंस बना रहे, इसलिए। लेकिन एक बात और है, हमेशा सुंदर थी वो। हमेशा कैसे कपड़े पहनती थी? सफ़ेद कपड़े पहनती थी जिन पर कोई भी दाग धब्बा नहीं होता था, और अपनी माला को फेरती रहती थी। एक बात और थी कि, अ, लेखक के जो माता पिता थे, लेखक बताता है कि वो जब शहर में चले गए तो लेखक उन्हीं के साथ रहा था, दादी के साथ रहा था। दादी उसको सुबह खिलाती पिलाती नहलाती थी। कुछ दिनों बाद लेखक के माता पिता ने जब उनको शहर में बुला लिया तो दादी को थोड़ा सा अच्छा नहीं लगा। क्यों? क्योंकि उन्हें शहर के बारे में जान करके बहुत ही बुरा लगता था। शहर की जो परंपराएं थीं, शहर की जो संस्कृति थी, उसको दादी पसंद नहीं करती थी। तो दादी हालांकि वहाँ पहुँची, उन्हें बुरा लगा। सबसे पहली बात तो वो अंग्रेजी शिक्षा के ही विरुद्ध थी। तो बहुत सारी बातें हैं। और लास्ट में क्या होता है कि जब दादी शहर में ही दादी का जब अंतिम समय आ जाता है तो दादी वो सब काम करने लगती हैं जो जिनसे उन्हें नफ़रत होती थी, जैसे कि संगीत। संगीत से उन्हें बहुत नफ़रत थी, लेकिन मरते समय उन्होंने खूब गीत गाए, खूब ढोलक बजाई, तो ऐसे कुछ काम किए उन्होंने। और जो उनकी मित्र बन गई थी, पक्षी बन गए थे, गौरैया पक्षी है, वो भी उनकी मृत्यु पर बहुत दुखी हुए थे। तो कुल मिलाकर के थोड़ी समरी मैंने आपको बताई। अब मैं आपको वर्ड टू वर्ड इसको बताने जा रहा हूँ, ठीक है, देखते हैं इसको। हाँ, my grandmother like everybody's grandmother was an old woman. मेरी दादी हर किसी की दादी की तरह एक वृद्ध महिला थी। She had been old and wrinkled for the twenty years that I had known her. और कहता है कि बीस सालों से जब से मैं उन्हें जानता था वो एक बूढ़ी महिला थी, उनके चेहरे पर झुर्रियाँ भी थीं। People said that she had once been young and pretty and had even had a husband. और लोग कहते थे कि एक समय था जब वे युवा और सुंदर थीं और उनके एक पति भी थे। एक समय ऐसा था उनके एक पति भी थे। But that was hard to believe. लेकिन यह जो बात थी इस पर यकीन करना बड़ा ही मुश्किल था। My grandfather's portrait hung above the mantelpiece in the drawing room. मेरे दादाजी की एक तस्वीर ड्राइंग रूम में, मेंटल प्लेस कहते हैं अंगीठी के लिए, अंगीठी के ऊपर लटकी हुई थी। He wore a big turban, उन्होंने एक बहुत बड़ी सी पगड़ी पहनी हुई थी, एंड लूज फिटिंग क्लोथ्स, और ढीले ढाले कपड़े पहने हुए थे। His long white beard covered the best part of his chest. और उनकी जो लंबी सफ़ेद दाढ़ी थी उसने उनकी छाती का अधिकतर हिस्सा, मोस्ट ऑफ द पार्ट, उसको ढक रखा था। और, और क्या था? And he looked at least a hundred years old. और वो लगभग कम से कम सौ वर्ष के दिखते थे, ऐसा लगता था जैसे वो सौ वर्ष के हों। He did not look the sort of person who would have a wife और चिल्ड्रन। तो उन्हें देखकर ऐसा नहीं लगता था, वो इस प्रकार के व्यक्ति नहीं लगते थे कि उनकी कोई पत्नी और बच्चे भी रहे होंगे। He looked as if he could only have lots and lots of grandchildren. उन्हें देखकर केवल ऐसा प्रतीत होता था कि उनके बहुत से पोते और पोतियाँ हो सकते हैं। ऐसा नहीं लगता था कि पत्नी और बच्चे, बल्कि कहने का मतलब इतने वृद्ध लग रहे थे उसमें वो। अच्छा, एज फॉर माई ग्रैंडफादर, बीइंग यंग एंड प्रेटी, और जहाँ तक मेरी दादी का सवाल है, मेरी दादी का जवान और सुंदर होने की बात थी, तो वो क्या था? The thought was almost revolting. यह जो विचार है अत्यंत उलटफेर करने वाला था। रिवॉल्ट कहते हैं उलटफेर करना, उल्टा सीधा सोचना। She often told us of the games she used to play as a child, और वे हमें प्राय उन सब खेलों के बारे में बताया करती थीं जिन्हें वो अपने बाल्यकाल में, बाल्यावस्था में खेला करती थी। That seemed quite absurd and undignified. Absurd बेतुका, अनडिग्निफाइड अशोभनीय जिसको कहते हैं, अप्रतिष्ठित जिसको कहा जा सकता है। तो उनके लिए ऐसा करना बेतुका तथा अशोभनीय प्रतीत होता था। And we treated it like the fables of the prophets she used to tell us. Prophet पैगंबर, जो देवदूत होते हैं, हाँ, तो और कैसा लगता था कि हम उन्हें पैगंबर की जो दंत कथाएँ हैं, जो प्रोफेट्स हैं, सॉरी, जो दंत कथाएँ हैं पैगंबर की, हाँ, उनकी तरह मानते थे जिन्हें वो सुनाया करती थी। फेबल, फेबल कहते हैं दंत कथाओं के लिए। She had always been short and fat and slightly bent. हाँ, वे हमेशा से छोटे कद वाली, मोटी तथा कुछ झुकी हुई थीं। Her face was a criss cross of wrinkles running from everywhere to everywhere. उनका चेहरा एक झुर्रियों का जाल था जो इधर उधर सब ओर थी, ऐसी झुर्रियाँ पड़ी हुई थी चेहरे पर। No, we were certain she had always been as we had known her. और ऐसा नहीं है, हमें विश्वास नहीं था, जब से हमने उन्हें देखा था वे हमेशा से ही ऐसी थीं। Old, so terribly old that she could not have grown older. वो बूढ़ी थी और इतनी अधिक बूढ़ी थी कि अब और उससे ज़्यादा बूढ़ी नहीं हो सकती थी। And had stayed at the same age for twenty years, और उसी आयु पर लगभग बीस वर्ष से जमी हुई थी। उसी आयु पर बीस वर्षों से ऐसा लगता था कि वो एक जैसी ही हैं। She could never have been pretty but she was always beautiful. हाँ, तो वे कभी सुंदर नहीं रही होंगी, परंतु वो हमेशा से ही सुंदर थी।
She hobbled about the house in the spotless white with one hand resting on her waist to balance her stoop. तो वे धब्बे रहित सफ़ेद कपड़े पहने अपने जो कुबड़ था, उनका जो बम्प था, उसको संतुलित रखने के लिए अपना एक हाथ अपने कमर पर रखती थी और, और क्या करती थी, and the other telling the beads of her rosary, और दूसरे हाथ से अपनी माला को फेरते हुए इधर उधर घर में घूमा करती थी। हॉबल माने क्या होता है, कुबड़ हिला करके चलना, घूमना। तो इस तरह से घूमा करती थी वो।
Her silver locks were scattered untidily over her pale puckered face. तो उनके चांदी जैसे सफ़ेद बाल उनकी पीली झुर्रियों वाले चेहरे पर बेतुके तरीके से बिखरे रहते थे। और her lips constantly moved in inaudible prayers, और उनके होठ सदैव सुनाई न पड़ने वाली प्रार्थना में हिलते रहते थे। इनऑडिबल का मतलब जिनको सुना ना जा सके। यस she was beautiful, हाँ वह सुंदर थी। She was like the winter landscape in the mountains, an expanse of pure white serenity breathing peace and contentment. है वह पर्वतों के जो शरदकालीन अर्थात जो शीतकालीन, कहने का मतलब जो सर्दियों का जो प्राकृतिक दृश्य होता है उसकी तरह प्रतीत होती थी, उसकी तरह लगती थी, बिल्कुल सफ़ेद, बिल्कुल एक स्थिर प्रतिमा की तरह जिसकी सांसों में शांति और संतोष पूरी तरह से समाया हुआ हो। सीरेनिटी कहते हैं बिल्कुल शांति के लिए। My grandmother and I were good friends, कहता है कि मैं और मेरी दादी बड़े अच्छे मित्र थे। My parents left me with her when they went to live in the city. मेरे माता पिता मुझे मेरी दादी के पास ही छोड़ गए थे जब वो शहर में रहने के लिए चले गए। And we were constantly together, और हम लगातार दोनों एक साथ रहे। She used to wake me up in the morning, वह मुझे सुबह सुबह जगा दिया करती थी। And get me ready for school, और स्कूल के लिए भी तैयार किया करती थी। She said her morning prayer in a monotonous sing song, वो अपनी प्रातःकालीन वंदना हमेशा एक इस स्वर में, उस तरह से एक ही लय में, मोनोटोनस मतलब एक निराशा का स्वर, कहने का मतलब एक ही तरह का जिसका आदमी आदी हो जाए, उस तरह से एक ही स्वर में बोलती थी। While she bathed and dressed me in the hope that I would listen to listen and get to know it by heart. और हमेशा केवल मुझे कपड़े पहनाते हुए, नहलाते हुए अपनी इस वंदना को गाती थी। क्यों? कि मैं इसे सुनूँगा और याद कर लूँगा इस आशा में। आई लिसन, मैं सुनता था। Because I loved her voice, मुझे उनकी आवाज़ पसंद थी। But never bother to learn, लेकिन मैंने कभी भी उसको याद करने की परवाह नहीं की। Then she would fetch my wooden slate, तब वो मेरी लकड़ी की तख्ती स्लेट उसको लेकर के आती थी। वुडन स्लेट जो थी, वुडन स्लेट, स्लेट एक तख्ती होती है जिसको, जिस पर लिखा जाता है, तो उसको लेकर के आती थी। Which she had already washed and plastered with yellow chalk, जिसको वो पहले से ही साफ करती थी, वॉश करती थी और पीली चौक से उस पर प्लास्टर उसको लेप कर दिया करती थी। प्लास्टर माने लेप करना होता है, जैसे घरों में होता है दीवारों पर प्लास्टर, वो प्लास्टर मीन्स हिंदी में लेप करना होता है।
A tiny earthen ink pot and a red pen, एक छोटी सी मिट्टी की दवात और एक लाल रंग की कलम। Tie them all in a bundle, उन सबको एक ही बंडल में बांधकर और हैंड इट टू मी, मुझे पकड़ा देती थी। After a breakfast of thick stale chapati with little butter and sugar spread on it, सुबह का नाश्ता भारी होने के बाद, हाँ, जिसमें बासी रोटी में जरा सा मक्खन और शक्कर मिली हुई होती थी, और ही वी वेंट टू स्कूल, हम उस नाश्ते को लेने के बाद में स्कूल जाते थे। She carried several stale chapatis with her for the village dogs, वे गांव के कुत्तों के लिए अपने हाथ, अपने साथ कई बासी, स्टेल मीन्स बासी, बासी रोटियां ले जाया करती थी। My grandmother always went to school with me, मेरी ग्रैंड मदर सदैव मेरे साथ स्कूल जाती थी। Because the school was attach to the temple, क्योंकि जो स्कूल था वो मंदिर से जुड़ा हुआ था। The priest taught us the alphabet, priest ने हमें, पुजारी ने हमें अल्फ़ाबेट वर्णमाला सिखाई। एंड और क्या सिखाया, एंड द मॉर्निंग प्रेयर, और सुबह की वंदना सिखाई। अब पुजारी वर्णमाला क्यों सिखाता, इसका सीधा सा मतलब है पुजारी ने जो पूजा करने के नियम थे उसकी शुरुआत उन्हें बताई, कहने का मतलब वो सब चीज़ सिखाई। While the children sat in rows on either side of the veranda singing the alphabet or the prayer in a chorus, और जब बच्चे जिस समय बरामदे में दोनों कतारों में बैठकर वर्णमाला अथवा एक स्वर में उस वंदना को गाते थे, उस प्रेयर को गाते थे एक ही स्वर में इन a chorus, my grandmother sat inside reading the scriptures, तो मेरी दादी अंदर बैठ करके धार्मिक पुस्तकों को पढ़ती थी, जो धार्मिक थी स्क्रिप्चर्स, धार्मिक पुस्तकें उनको पढ़ा करती थी। When we had both finished, जब हम दोनों का, जब हम दोनों का काम पूरा हो जाता था, we would walk back together, तो हम दोनों घर वापस चल देते थे। This time the village dogs would meet us at the temple door, और इस बार क्या होता था, इस समय जो गांव के कुत्ते थे, गांव के कुत्ते हमें मंदिर के द्वार पर ही मिल जाया करते थे। They followed us to our home growling and fighting with each other for the chapatis we threw to them, और जो चपातियां हम उनके लिए डालते थे उनके लिए वे ग्रोल करते थे, गुर्राते थे, और गुर्राने के साथ साथ लड़ते हुए, आपस में लड़ते हुए हमारा पीछा भी करते थे। When my parents were comfortably settled in city, जब मेरे माता पिता पूरी तरह से शहर में बस गए तो दे सेंट फॉर अस, उन्होंने हमको बुला लिया, बुलावा भेज दिया हमारे लिए। That was a turning point in our friendship, और ये हमारी जो फ्रेंडशिप थी, मित्रता थी, किस किस की, मेरी और दादी की, उसमें एक महत्वपूर्ण मोड़ था। Although we shared the same room, हम एक ही रूम में यद्यपि रहते थे, my grandmother no longer came to school with me, लेकिन अब मेरी दादी मेरे साथ स्कूल नहीं जाया करती थी, स्कूल नहीं जाती थी, बिल्कुल नहीं जाती थी school. I used to go to an English school in a motor bus, मैं मोटर बस से, मोटर बस के द्वारा एक अंग्रेजी स्कूल में जाया करता था। There were no dogs in the streets, गलियों में अब कुत्ते भी नहीं थे। And she took to feeding sparrows in the courtyard of our city house, और अब वो कुत्तों की जगह क्या करती थी, हमारे शहर वाले घर के आंगन में गौरैयाओं को चुगाती थी, उनको चुगाना उन्होंने शुरू कर दिया। As the years rolled by we saw less of each other, जैसे जैसे समय गुजरता चला गया, रोल्ड बाई व्यतीत होना है, रोल्ड बाई व्यतीत होता चला गया, हम एक दूसरे से कम मिलते गए, बहुत ही कम मेल जोल हो गया हमारा, कम मुलाकातें होने लगी। For some time she continue to wake me up and get me ready for school, कुछ समय तक तो उन्होंने मुझे जगाना और स्कूल के लिए तैयार करना जारी रखा। When I came back she would ask me what the teacher had taught me, और जब मैं वापस आता था तो मुझसे वो पूछा करती थी कि टीचर ने आज मुझे क्या पढ़ाया। I would tell her English words, मैं उन्हें कुछ अंग्रेजी के शब्द बताता था। And little things of western science and learning, और पश्चिमी विज्ञान और थोड़ा सा सीखने के बारे में थोड़ा बहुत बताता था। द लॉ ऑफ ग्रेविटी, गुरुत्वाकर्षण के नियम के बारे में बताता था। आर्किमिडीज प्रिंसिपल, आर्किमिडीज के सिद्धांत के बारे में, the world being round etcetera. और, और क्या बताता था, जो पृथ्वी के गोल होने आदि की जो बातें थी वो सब बताता था। तो इससे क्या होता था, दिस मेड हर अनहैप्पी, इन बातों को सुन करके वो अप्रसन्न हो जाती थी। She could not help me with my lessons, और वो मेरे पाठों में मेरी मदद नहीं कर सकती थी, मेरे जो पाठ थे उनमें मेरी मदद वो नहीं कर सकती थी। She did not believe in the things they taught at the English school, वो उन सब बातों में बिल्कुल भी विश्वास नहीं करती थी जो इस जो इंग्लिश स्कूल में पढ़ाया जाता था, उन पर बिल्कुल भी विश्वास वो नहीं किया करती थी। And was distressed that there was no teaching about God and the scriptures, और इस बात को लेकर के भी वो परेशान होती थी, दुखी होती थी कि स्कूल में धार्मिक व ईश्वरीय, ईश्वर व धार्मिक ग्रंथों के बारे में कुछ भी नहीं सिखाया जा रहा है। इस बात को लेकर के उन्हें बहुत ही परेशानी होती थी। स्क्रिप्चर्स में मैंने पहले भी बताया, स्क्रिप्चर्स कहते हैं धार्मिक पुस्तकें।
One day I announce that we were being given music lessons. एक दिन मैंने बताया कि हमें म्यूजिक का पाठ पढ़ाया जाता है, म्यूजिक दिया जा रहा है। शी वाज वेरी डिस्टर्ब्ड, बहुत अधिक परेशान वो हुई। To her music had lewd association, है उनके लिए जो म्यूजिक था वो बहुत ही ल्यूड, ल्यूड का मतलब भद्दा, भद्दी चीज़ थी। It was the monopoly of harlots, और उनके अकॉर्डिंग क्या था कि उस पर जो हर्लट्स होती हैं, कहने मतलब वेश्याएँ होती हैं, उन पर ही संगीत का एक अधिकार था। संगीत केवल उनके लिए ही बना था, वो ये सोचती थी दादी हमारी। एंड बेगर्स या भिखारियों के लिए बना था। And not meant for gentle folk, है किसी सामान्य व्यक्ति के लिए संगीत शोभा नहीं देता, दादी ऐसा सोचती थी। She had nothing but her silence meant disapproval. हाँ, उन्होंने शी सेड नथिंग, उन्होंने कहा तो कुछ नहीं, लेकिन कुछ भी नहीं कहने के बावजूद भी वो क्या था, उनकी जो चुपकी का अर्थ था, इसका मतलब था कि वो मेरे वहाँ जाने से असहमत थी, डिसअप्रूवल असहमति। She rarely talk to me after that, उसके बाद में उन्होंने मुझसे कभी-कभी बात करी, कभी कोई बात करना शुरू कर दिया। When I went up to university, जब मैं आगे यूनिवर्सिटी में गया, विश्वविद्यालय में पहुंचा, I was given a room of my own, तो मुझे मेरा अपना स्वयं का कमरा मिला। The common link of friendship was snapped, हमारे बीच की जो मित्रता थी, जो साझी मित्रता थी, उसकी कड़ी टूट चुकी थी। My grandmother accepted her seclusion with resignation, मेरी जो ग्रैंड मदर थी उन्होंने सेक्लूजन का मतलब होता है एकाकीपन, हाँ, तो दादी ने जो एकांतवास था, हाँ, उसको बड़े ही सरस भाव से स्वीकार कर लिया था। कहने का मतलब बड़ी इच्छा से, रेजिग्नेशन कहते हैं इच्छा के लिए, तो उसको स्वीकार कर लिया था। She rarely left her spinning wheel to talk to anyone, अब वो किसी से भी बात करने के लिए शायद ही अपना चरखा कातना, स्पिनिंग व्हील इस चरखा होता है, तो उस चरखे को शायद ही किसी से बात करने के लिए रोकती थी। एंड रिसाइटिंग प्रेयर्स, और केवल प्रार्थना ही प्रार्थना गाती थी, करती थी। Only in the afternoon she relaxed for a while to feed the sparrows, केवल दोपहर को कुछ समय के लिए वो गौरैयों जो चिड़िया थी उनको चुगाने के लिए, उनको दाना देने के लिए कुछ समय के लिए केवल वो आराम करती थी। While she sat in the veranda breaking the bread into little bits, hundreds of little birds collected round her, creating a veritable bedlam of chirpings. तो क्या होता था कि जब वो बरामदे में बैठकर रोटी के छोटे छोटे टुकड़े करती थीं, खंड कर देती थीं, तो सैकड़ों छोटी छोटी चिड़ियाँ उनके चारों ओर आकर के एकत्र हो जाती थीं, चारों ओर एकत्र होती थीं आकर के। Some came और क्या करती थी वो, चारों ओर आकर के एकत्रित तो होती थी, बहुत ज़ोर ज़ोर से वो चहकती भी थी, चीं चीं की आवाज़ करती थी, जिससे क्या होता था, ये बेडलैम एक तरह से पागल खाना बन जाता था। ये जो आवाज़ थी, बेडलैम कहते हैं आवाज़ के लिए, जोर की उल्टी सीधी आवाज़ करना, तो उसको बेडलैम कहा जाता है। तो वेरिटेबल, वेरिटेबल का मतलब एक तरह से एग्रीएबल, सहमति वाला। तो पूरी तरह से वो क्या बन जाता था, एक तरह से पागल खाना, उसकी जब चर्पिंग्स की आवाज़ आती थी। Some came and perched on her legs, कुछ आती थी उनकी टांगों पर बैठ जाती थी। And others on the on her shoulders, कुछ उनके सोल्जर्स पर, कंधों पर बैठ जाती थी। Some even sat on her head, कुछ तो उनके सिर पर भी बैठ जाती थी। She smiled but never shooed them away, वह मुस्कुराती थी लेकिन उन्हें कभी भी भगाती नहीं थी। It used to be the happiest half hour of the day for her, और यह आधा घंटा उनके लिए सारे दिन में सर्वाधिक आनंददायक होता था। When I decided to go abroad for further studies, जब मैंने आगे की पढ़ाई करने के लिए विदेश में जाने का निर्णय कर लिया, निश्चय कर लिया, I was sure my grandmother would be upset, तो मुझे विश्वास था कि मेरी दादी अपसेट होंगी, परेशान होंगी। I would be away for five years, मैं पाँच वर्ष के लिए जा रहा था। And at her age one could never tell, और उनकी एज को देख करके कोई, उनकी अवस्था को देख करके कोई अनुमान नहीं लगा सकता था। हाँ, उनकी जो अवस्था थी इस तरह से वृद्ध अवस्था थी, पता नहीं कब उनका हैप्पी बर्थडे हो जाए, हैं, कब चल बसें दुनिया से, तो उसको देख करके कोई भी अंदाज़ा नहीं लगा जा सकता था। <laughs> तो और क्या था आगे, but my grandmother could, लेकिन, लेकिन क्या था, मेरी दादी के बारे में अंदाज़ा लग सकता था। She was not even sentimental, यहाँ तक कि वो भावुक भी नहीं होती थी। She came to leave me at the railway station, वो मुझे रेलवे स्टेशन तक छोड़ने आई। But did not talk or show any emotion, लेकिन ना उन्होंने कोई बात की और ना कोई अपनी भावना का इजहार किया, भावना दिखाई। Her lips moved in prayer, उनके जो होठ थे केवल प्रार्थना के में हिल रहे थे। Her mind was lost in prayer, उनका दिमाग भी प्रेयर में, प्रार्थना में लगा हुआ था। Her fingers were busy telling the beads of her rosary, beads of rosary का मतलब होता है जो जप करने की माला होती है। तो उनकी उंगलियां केवल क्या करती, कर रही थी, माला फेरने में व्यस्त थी। Silently she kissed my forehead, हैं, चुपचाप तरीके से उन्होंने मेरे माथे को किस किया, माथे पर प्यार किया उन्होंने। और माथे पर उन्होंने बड़े साइल आराम से प्यार किया। And when I left I cherished the moist imprint as perhaps the last sign of physical contact between us. और जब मैं वहाँ से चला तो उस भीगी हुई छाप को जो हमारे मध्य, जो हमारे ये शारीरिक संबंध था, उसको अपनी निशानी मान करके, अंतिम निशानी मान करके मैंने अपने मन में धारण कर लिया कि शायद ये हमारा अंतिम कांटेक्ट है, फिजिकल कांटेक्ट है, क्योंकि मदर ने उसको किस किया था, ग्रैंड मदर ने। The next morning she was taken ill, sorry but that was not so, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। आफ्टर फाइव ईयर्स, पाँच वर्ष के बाद, आई केम बैक होम, मैं वापस घर आया, and was met by her at the station, और दादी से सीधा स्टेशन पर ही मिला। She did not took sorry look a day older, अब वो एक दिन भी और ज़्यादा बूढ़ी दिखाई नहीं दे रही थी। कहने का मतलब ऐसी ही थी। She still had no time for words, अब भी उनके पास बात करने के लिए समय नहीं था, कुछ कहने के लिए वक्त था ही नहीं। And while she clasped me in her arms I could hear her reciting her prayers, और जब उन्होंने मुझे अपनी बाहों में लिया तो मैं उन्हें प्रार्थना गाते हुए सुन सकता था। Even on the first day of my arrival her happiest moments were with her sparrows whom she fed longer and with frivolous rebukes. यहाँ तक कि मेरे आगमन के एक दिन पूर्व भी हैं, उनके जो सबसे अधिक खुशी के जो क्षण बीते थे, जो पल बीते थे, वो किन के बीच में बीते, बीते थे? गौरैयाओं के बीच में ही बीते थे। गौरैयाओं के साथ ही थी वो, जिनको हाँ वो पहले से भी काफ़ी देर तक कुछ भद्दी बातें कह करके खिलाती रहती थी। फ्रिवोलस रिव्यूज हैं, थोड़ा सा फ्रिवोलस रिव्यू, रिव्यू का मतलब होता है कि आ, एक तरह से डांटना, तो उनको डांट करके खिलाती रहती थी। In the evening a change came over her, शाम को उन, उनके अंदर एक परिवर्तन आ गया। She did not pray, उन्होंने प्रार्थना नहीं की। She collected the women of the neighbourhood, जो पड़ोस की महिलाएं थीं उनको उन्होंने इकट्ठा किया। गॉट एन ओल्ड ड्रम, एक पुरानी ढोलक ली, एंड स्टार्टेड टू सिंग, और उन्होंने गाना शुरू कर दिया। For several hours she thumped the sagging skin of the dilapidated drum, और काफ़ी देर तक, काफ़ी देर तक, कई घंटों तक जो पुरानी ढोलक थी उसकी जो ढीली ढाली चमड़ी थी उसको वो पीटती रही। और Sang the sorry sang of the home coming of warriors. और कौन से गीत गाए उन्होंने कि मान लो युद्ध के मैदान से कोई सैनिक लौट रहा है तो उस प्रकार के उन्होंने गीत गाए। We had to persuade her to stop to avoid over straining. तो हमें उन्हें ज़रूरत से ज़्यादा मानसिक दबाव से बचने के लिए, गीत को बंद करने के लिए परसुएड करना पड़ा, मनाना पड़ा, राज़ी करना पड़ा कि ज़रूरत से ज़्यादा आप मत गाइए। That was the first time since I had known her that she did not pray. और ये ऐसा पहला मौका था जब शायद उन्होंने प्रार्थना नहीं की थी। The next morning she was taken ill. अगली सुबह क्या हुआ कि वो बीमार पड़ गई। It was a mild fever and the doctor told us that it would go. हल्का बुखार था और डॉक्टर ने हमें बताया कि यह बुखार आराम से उतर जाएगा। But my grandmother thought different. लेकिन मेरी ग्रैंड मदर जो थी वो कुछ अलग ही सोचती थी। She told us that her end was near. उन्होंने हमें बता दिया कि उनका जो अब एंड है, कहने का मतलब अंतिम समय है, वो बिल्कुल नज़दीक है। She said that since only a few hours before the close of the last chapter of her life she had omitted to pray. तो उन्होंने हमसे कहा कि मेरा अंत समय निकट है और अब वे अपने जीवन के जो अंतिम अध्याय था उसको बंद करने के कुछ घंटे पहले ही वह प्रार्थना करना भूल गई थी। कुछ घंटे पहले ही she was not going to waste any more time talking to us. अब वो उनके पास हमारे हमसे बातें करने में समय बर्बाद करने के लिए फुर्सत नहीं थी। अब वो समय बर्बाद करना नहीं चाहती थी। वी प्रोटेस्टेड, हमने विरोध किया। But she ignored our protest, लेकिन हमारे विरोध को उन्होंने इग्नोर कर दिया, एक तरफ रख दिया। She lay peacefully in bed praying and telling her beads. वे बिस्तर पर शांतिपूर्वक लेटी हुई थीं और प्रार्थना कर रही थीं और अपनी माला को जप रही थीं। केवल इसी काम को वो कर रही थी। Even before we could suspect her lips stopped moving and the rosary fell from her lifeless fingers. और क्या हुआ, एक बात और हुई, इससे पूर्व की हमें जो भी थोड़ी बहुत शंका होती, उनके होठ हिलने बंद हो गए और उनकी जो माला थी वो जो बेजान उंगलियां बन गई अब वो उन बेजान उंगलियों में से वो नीचे गिर पड़ी। A peaceful pallor spread on her face and we knew that she was dead. उनके चेहरे पर एक शांत पीलापन सा छा गया और हम समझ गए कि वो अब मर चुकी हैं, इस बात का हमें अंदाज़ा हो गया। We lifted her off the bed, हमने उन्हें बिस्तर से उठाया और बिस्तर से उठाने के बाद एज इज कस्टमरी, जैसा कि परंपरा के अनुसार होता है, laid her on the ground, उनको ज़मीन पर लेटा दिया, and covered her with a red shroud, और उनको एक लाल कफन से ढक दिया। After a few hours of mourning, कई घंटों तक रोने बिलखने के बाद, we left her alone to make arrangements for her funeral. तो काफ़ी देर तक रोने पीटने के बाद हम उन्हें अकेला छोड़ करके उनका जो दाह संस्कार होना था, फ्यूनरल जो था, उसके प्रबंध करने के लिए हम चले गए। In the evening we went to her room with a crude stretcher to take her to be cremated. और शाम को हम दाह संस्कार के लिए उनके लिए अर्थी ले आए और अर्थी को लेकर के कमरे में दाखिल हुए। द सन वाज सेटिंग, सूर्य छिप रहा था, and had light her room and veranda with a blaze of golden light. तो सूर्य तो छिप ही रहा था और क्या था कि उस सूर्य ने जैसे जैसे छिप रहा था तो उसकी जो रोशनी थी उन उसने उनके कमरे व बरामदे को सुनहरी जो रो सुनहरी जो गोल्डन लाइट से उसको जगमगा दिया पूरे कमरे और बरामदे को। We stopped half way in the courtyard, हम आंगन में के बीच में ही रुक गए, हाफ वे में रुक गए आंगन के में। क्यों? All over the veranda and in her room right up to where she lay dead and still wrapped in the red shroud, thousands of sparrows sat scattered on the floor. पूरे बरामदे में, उनके कमरे में और ठीक वहाँ तक जहाँ वो कफन में ढकी हुई कठोर रूप से लेटी हुई थी, और छत में हजारों गौरैयाँ जो चिड़िया हैं वो बिखरी हुई बैठी थी, सब इधर उधर बैठी हुई थी। देयर वाज नो चर्पिंग, अब कोई भी उनके बीच में चहचहाहट नहीं थी। We felt sorry for the birds, उनको देख करके हमें दुख महसूस हुआ। And my mother fetched some bread off for them, मेरी जो माँ थी उनके लिए कुछ रोटियां लेकर के आई। She broke it into little crumbs, छोटे छोटे टुकड़ों में उनको तोड़ा। The way my grandmother used to, जैसे मेरी दादी तोड़ा करती थी।
And threw it to them, और उनको उनके सामने डाल दिया। The sparrows took no notice of the bread, तो स्पैरोज जो थी, जो गौरैया थी, उन्होंने बिल्कुल भी उनकी ओर गौर तक नहीं किया। When we carried my grandmother's corpse off, जब हम अपनी दादी के शव को लेकर के चले, दे फ्लू अवे क्वाइटली, तो बड़ी शांति के साथ वो उड़ करके फुर हो गई, कहने का मतलब उड़ करके चली गई। Next morning the sweeper swept the bread crumbs into the dustbin. अगले दिन जमादार ने ही, कहने का मतलब जो झाड़ू लगाने वाला होता है, उसने ही इन रोटी के टुकड़ों को, रोटी के खंडों को झाड़ू से इकट्ठा करके कूड़ेदान में डाल दिया। ठीक है, तो guys that's all for the chapter, और मुझे लगता है कि आपकी बात समझ में आई होगी, और यदि आपको कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। नेक्स्ट डे जो नेक्स्ट वीडियो होगी मेरी, उसमें मैं इसके क्वेश्चंस आंसर, क्वेश्चंस आंसर्स को लाने की कोशिश करूँगा। Till then bye bye.